नमस्कार आदाब दोस्तों तो चलिए आज फिर आप लोगों के लिए लाए हैं देश और दुनिया की तमाम ताजा बड़ी खबरें। Breaking News, रिलायंस एक एक करके तमाम बड़ी खबरें आप लोगों के सामने रखेंगे। सबसे पहली और बड़ी खबर में आपको बताएँगे दोस्तों कि मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी के एक और नेता कांग्रेस पार्टी में होंगे शामिल। इसकी पूरी जानकारी आगे आपको देंगे, साथ ही साथ बात करेंगे अगली बड़ी खबर की। तो दोस्तों, पटना लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस से पहले विपक्षी दलों की बैठक को लेकर के बीजेपी की तरफ से बड़ा बयान सामने आया है। क्या कुछ कहा है बीजेपी नेताओं ने, इसकी जानकारी आगे आपको देंगे। इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए। अब दोस्तों बात करते हैं सीधे पहली बड़ी खबर से। दोस्तों मध्य प्रदेश में इस साल के अंत में विधानसभा चुनाव होना है, इससे पहले नेताओं का दल बदल का दौर जारी है। वहीं पार्टी के दिग्गजों को रूठों को मनाने का जिम्मा भी सौंपा गया है, लेकिन नाराज नेता अपने फैसले पर अटल हैं, जिसके चलते आए दिन पार्टियों में इस्तीफा का दौर जारी है। अब दोस्तों आपको बता दें कि बीते दिनों विजय राघवगढ़ से बीजेपी के पूर्व विधायक ध्रुव प्रताप सिंह ने अपनी पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। इससे बीजेपी को जोर का झटका लगा है। वहीं चुनाव के समय में दिग्गज नेताओं का मूड कोई नहीं समझ सकता। मिली जानकारी के मुताबिक भाजपा छोड़ ध्रुव प्रताप सिंह आज कांग्रेस में शामिल होने की खबर सामने आई है। बताया जा रहा है कि ध्रुव प्रताप सिंह कांग्रेस का आज दामन थाम सकते हैं और मध्य प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ कांग्रेस की सदस्यता दिला सकते हैं। अब दोस्तों आपको बता दें कि बीजेपी से इस्तीफा देते समय एक वीडियो बनाकर ध्रुव प्रताप सिंह ने बीजेपी पर आरोप लगाया था कि ध्रुव प्रताप सिंह का कहना था कि बीजेपी अब अपने मूल सिद्धांतों से भटक चुकी है। आपको बता दें कि कई दिनों से ध्रुव प्रताप सिंह पार्टी में उपेक्षा झेल रहे थे। अब दोस्तों बात करेंगे दूसरी बड़ी खबर की, तो पटना में हुई विपक्षी दलों की बैठक को लेकर लगातार चर्चा हो रही है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी बार बार जिक्र कर रही है कि पंद्रह दल मिलकर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मुकाबला नहीं कर सकते हैं। अब भारतीय जनता पार्टी के विधायक हरिभूषण ठाकुर बचौल ने कहा है कि ये सभी लोग चाय नाश्ता लिट्टी चोखा के लिए जीते हैं। अब दोस्तों सभी लोग भ्रष्टाचार में लिप्त हैं। इस बैठक का कोई भी रास्ता में निकलकर सामने नहीं आया है। जो बात हमने पहले से कह रहे थे आखिरकार वही हुआ। विपक्ष कभी भी एकजुट नहीं हो सकता है। उन्होंने ये भी कहा है कि सभी पार्टियां की अपनी अपनी राय है, ये सभी लोग भ्रष्टाचार परिवारवादी हैं। ये सब मिलकर प्रधानमंत्री के विकल्प के लिए बैठे थे, लेकिन कोई एक नहीं हो पाया। वहीं दूसरी तरफ विपक्षी एकता की बैठक के बाद कांग्रेस पर अरविंद केजरीवाल ने जो आरोप लगाया है उसकी चर्चा तेज हो गई है। अब इस पर आप लोगों की अपनी क्या राय हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।